पर जो विजन केजरिवाल जी लेके आते हैं वो भी इनके लिए बड़ा चैलेंज है क्योंकि जो केजरिवाल जी का विजन है गवर्नेंस का उसके सामने भारतिरी जनता पार्टी या मोदी जी कहीं टिकते नहीं मुक्यमंत्री एडविन केजरिवाल जी दिल्ली में एक योजना लेके आए कि हम घर-घर हर गरीब आदमी को घर-घर में राशन पहुंचाएंगे अब उस से घबरा गए इन की भी सारी जगे सरकार drift सरकारे देश भर में राशन हैं देश भर में राशन बठता है लेकिन ये नहीं सोच सकते क्योंकि इनको उसमें चूरी करनी है इनका मोडल चोरी का मोडल है इनका मोडल बेगमानी का मोडल है यह यह नहीं सोचेंगे कि आम आदमी को जिसके पास गरीब आदमी है उसके पास राशन काड़ है उसको राशन लेने दुकान पर धक्के खाने पड़ते हैं वो घर में आथ उसके घर में राशन पहुंच जाए तो अब यह इसमें अडंगे लगाने लगे इन्होंने सोचा इसको रोक दिया जाए आपको धियान होगा कि दो रिश्टेप डिलीवरी ओफ सर्विसिज के जिवाल जी एक योजना लेके आए कि सरकार से कोई भी सर्टिफिकेट बनवाना हो सरकार से कोई डॉकुमेंट लेना हो तो लोगों को सरकारी दफ्तरों के धक्के ना खाने पड़ें SDM के दफ्तर के, पेटरवारी के, ट्रांस्पोर्ट दफ्तर के, इन सब के धक्के ना खाने पड़ें, बलकि आम आदमी घर पे बैठा हुआ सरकार को फोन करें, और सरकार का आदमी लोगों के घर पे आए और वो लोगों का घर पे आके काम करके जाएगा, ये मौडल अर्वि दिल्ली से मौडल उठाके लगा देते, वो नहीं करेंगे, ये करेंगे कि ये मौडल कैसे फेल हो जाए, दिल्ली के लोगों को भी ये सर्विसेज का फाइदा ना मिले, दिल्ली के लोगों को जो ये सुवधाय मिल रही है, आज पूरे देश में मोदी सरकार कहीं कोई काम काम निकर पारी, भारतेवी जिंधादा प्राटी की सरकारें कहीं कोई काम निकर पारी, बस अब ये एक काम कर रहे है, केज्डी वाल जी जो काम करना चाहरे है, जो उन्होंने किये हैं, उसमें अडंगा लगा दौ, उसमें लगातार अर्चने लगाते चले जाओ, लेकिन आच मैं आपसे यह कहना है हूं कि केजरिवाल जी fightर हैं केजरिवाल जी इनके इन अर्चनों से इनकी इन तिग्डमों से रुकने वाले नहीं हैं युनोंने बहुत कोशिश कही है पिछले छे साल में डिल्ली में अरविन केजरिवाल जी के काम रोकने की रह著 चोशिश कि लेकिन आज तक रोक नी पाये। जितना जोड़ से ने रोकने की कॉशिश की अतना जोड़ से उन्होंने फाइट बैक किया और आज डिल्ली में आप सब देख रहें कि कितने जबदस्त काम हुएं, इनकी तमाम अर्चनों के बाद हुएं जब 6 साल में इतने तमाम अर्चनों के बाद इतने काम हो गए तो काम तो नहीं रुकेंगे दिल्ली में ये उनका कमिटमेंट है काम तो नहीं रुकने देंगे फाइट चाहे जितने जोर से करनी पड़े लेकिन ये भी मुझे जो मूल Öpop से बात रखनी है कि आज पूरे देश में इस बात पर चरिचा हो रही है कि मोदी जी का विकल्प कौन है मोदी जी का मॉडल तो फैल होता जा रहा है het बात होने लगे हैंब लोग दिरे एक दिन वो देश के ऐसे लोग प्रीय अनिता बन जाएंगे जिनके बारे में लोग कहते हैं, यह तो काम करता है। यह जो कहता है, वो करके दिखाता है जुमला नहीं बुलता। यह मैनिफेस्टों में कुछ और लिखे और बात कुछ और करें ऐसे नहीं करते। ये टोकनिजम नहीं करते कि जी चार लोगों को फ्री बिजली का फैदा दे दिया और उसके बाद में सब इधर इधर हो गई बात अगर दिल्ली में बिजली फ्री एलान करते हैं तो दो तिहाई आबादी के घर बिजली के बिल जीरो आते हैं ये बात लोग समझ रहें अगर म नीद हराम हो गई है इस वजह से और अच्छे कामों को रोकने के लिए आज मोदी जी नेगेटिव राजनीती कर रहे हैं मोदी जी को आज देश की तरक्की रोकने के लिए काम करने पड़ रहे हैं क्योंकि वो केजरिवाल जी से खबरा गया है उनको दिल्ली की तरक्की रोकनी पड़ रहे हैं उनको देश की तरक्की रोकने के लिए कानून लाने पड़ रहे हैं वो तो देश के प्रधान मंतरी हैं वो तो कहीं भी अच्छा काम कर सकते हैं उनके पास तो स्पेस ही स्पेस है पर वो अच्छे काम नहीं करेंगे प्रधान मंतरी का ओधा प्रधान मंतरी का पद एक तरह से देश में पिता के समान होता है उनके लिए वो किसी भी राज्य के किसी भी पार्टी के मुखे मंतरी हो देश के प्रधान मंतरी होने के नाते अच्छे काम को समर्थन करना चाहिए अच्छे काम को आगे बढ़ाने के लिए facilitate करना चाहिए और चाहिए कि बाकी राज्जों में भी वो काम हो सके पूरे देश की जनता को किसी अच्छे मॉडल का फायदा मिले इसकी जगे नेगेटिव राजनीती कर रहे हैं मैं मोदी जी को कहना जाता हूं मोदी जी लकीर खींचने के लिए हिंदुस्तान में एक बड़ी अच्छी कहावत है कि लकीर को मिटाय नहीं जाता लकीर को छोटा करने के लिए उसके सामने बड़ी लकीर कीची जाती है आप लकीर को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं ये मत करिए ये अच्छी राजनीती नहीं ये नेगेटिव राजनीती और ये आप को शोभानी ते नेवादे